कोविड-19 महामारी के लगातार बढ़ते मामलों और देश भर में हो रही स्कूलों की तालाबंदी को लेकर world bank का चौंकाने वाला दावा सामने आया है। विश्व बैंक के अनुसार coronavirus के जानलेवा संक्रमण का स्कूलों को खोलने या बंद करने से कोई लेना देना नहीं है। विश्व बैंक के शिक्षा निदेशक ने कहा है कि कोविड-19 के मद्देनजर जब स्कूलों को बंद रखने का कोई औचित्य नहीं है। उन्होंने कहा कि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि स्कूलों को फिर से खोलने से coronavirus के मामलों में वृद्धि हुई है। विश्व बैंक के वैश्विक शिक्षा निदेशक जैमे सामवेद्रा ने कहा है कि महामारी को देखते हुए स्कूलों को बंद रखने का अब कोई औचित्य नहीं है और अगर नई लहर भी आती है तो भी स्कूलों को बंद करना एक अंतिम उपाय होना चाहिए। सावेद्रा ने वॉशिंगटन में एक साक्षात्कार में बताया कि उनकी टीम शिक्षा क्षेत्र पर कोविड-19 के प्रभाव पर नजर रख रही है। उनका कहना है कि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि स्कूलों को फिर से खोलने से coronavirus के मामलों में वृद्धि हुई है और स्कूल सुरक्षित स्थान नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि सार्वजनिक नीति के नजरिए से बच्चों के टीकाकरण तक इंतजार करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इसके पीछे कोई विज्ञान नहीं है। न्यूज एजेंसी PTI को दिए एक साक्षात्कार में जैसे सावेद्रा ने कहा है कि स्कूल खोलने और coronavirus के प्रसार के बीच कोई संबंध नहीं है, दोनों को जोड़ने का कोई सबूत नहीं है और अब स्कूलों को बंद रखने का कोई औचित्य नहीं है। भले ही कोविड-19 की नई लहर हो तो भी स्कूल को बंद करना अंतिम उपाय होना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि रेस्टोरेंट, बार और शॉपिंग मॉल को खुला रखने और स्कूलों को बंद रखने का कोई मतलब नहीं है, कोई बहाना नहीं है। विश्व बैंक के विभिन्न सिमुलेशन के अनुसार अगर स्कूल खोले जाते हैं तो बच्चों के लिए स्वास्थ्य जोखिम कम होता है और बंद होने की लागत बहुत अधिक होती है। उन्होंने कहा कि 2020 के दौरान हम अज्ञानता के समुद्र में खोज के गोते लगा रहे थे। हमें अभी तक ये नहीं पता था कि महामारी से निपटने का सबसे अच्छा तरीका क्या है और दुनिया के अधिकांश देशों की तत्काल प्रतिक्रिया स्कूलों को बंद करने की थी। तब से और समय बीत चुका है। 2020 के अंत और 2021 से सबूत आ रहे हैं। हमारे पास कई लहरें और ऐसे कई देश हैं जिन्होंने स्कूल खोले हैं। बच्चों का अभी तक टीकाकरण नहीं होने की चिंताओं के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा, ऐसा कोई देश नहीं है जिसने बच्चे के टीकाकरण के बाद ही स्कूलों को फिर से खोलने की शर्त रखी है, क्योंकि इसके पीछे कोई विज्ञान नहीं है और सार्वजनिक नीति के नजरिए से इसका कोई मतलब नहीं है। coronavirus और कोरोना वैक्सीन से जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।